Hey everyone, this side doctor Mosan Meena. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की कॉलेज सीरीज के अंदर मैं आपके सामने लेकर आया हूं All India Institute of Ayurveda, जो कि नॉर्थ गोवा के अंदर प्रेजेंट है। तो इसका जो एस्टैब्लिशमेंट है वो 11 दिसंबर 2022 को हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया था। तो आप यहाँ पर देख भी सकते हो, All India Institute of Ayurveda North Goa जो है ये एक तरीके से सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। और जैसा कि मैंने आपको बताया, इसका जो एस्टैब्लिशमेंट है वो अभी-अभी 2022 के अंदर हुआ था। तो यहाँ पर आप देख सकते हो All India Institute of Ayurveda है, इसके अंदर आपको 100 सीट्स देखने को मिलती है। इसकी जो 100% सीट्स जो होती है वो दो पार्ट्स में डिवाइड होती है। 50% सीट जो होती है वो double A triple C counselling के अंदर पार्टिसिपेट करती है, और इसकी जो 50% सीट जो होती है वो स्टेट कोटा बच्चों के लिए, यानी कि जो गोवा के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए यहाँ पर रिजर्व्ड रहती है। फिर उसके बाद में अगर आप आगे की तरफ देखोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो इसका जो एस्टेब्लिशमेंट ईयर है वो 11 दिसंबर 2022 को है। मैंने आपको बताया भी था, अभी हाल फिलहाल में ये कॉलेज खुला है और इसके अंदर मात्र अभी तक दो बैच गए हैं। एक तो 2022 बैच गया है और अभी रिसेंटली 2023 बैच गया है। तो टोटल इस कॉलेज के अंदर अभी तक यहाँ पर कितने बैच आपको देखने को मिलेंगे? दो बैच देखने को मिलेंगे। फिर उसके बाद में अगर मैं इसकी लोकेशन के बारे में बात करूं तो इसकी जो लोकेशन है वो धारागल विलेज आपको नॉर्थ गोवा के अंदर देखने को मिलेगा। है धारागल विलेज, वहां पर आपको इसकी लोकेशन देखने को मिलेगी। और अगर मैं इसके Stipend के बारे में बात करूं तो आपको जैसा कि पता है अभी तक मात्र दो बैच आए हैं यहाँ पर, तो इसका जो Stipend है वो अभी तक क्लियर नहीं है। लेकिन मेरी काफ़ी जूनियर से बात हुई थी तो वो सभी मुझसे ये कह रहे थे कि इसका जो Stipend है वो लगभग लगभग पच्चीस हज़ार से लेके तीस हज़ार के बीच में इसका Stipend रहने वाला है। फिर उसके बाद में अगर मैं पीजी Stipend के बारे में बात करूं तो पीजी Stipend जो है, ये जो कॉलेज है AIIA Goa, ये पहली बार इस साल पीजी Counselling के अंदर पार्टिसिपेट कर रहा है, तो इसका जो Stipend है वो अभी तक क्लियर नहीं है। लेकिन मैं अप्रोक्सीमेटली डाटा बता रहा हूं आपको, 90,000 से लेके 1 लाख के आसपास इसका क्या रहने वाला है, Stipend रहने वाला है, मंथली का बता रहा हूं मैं ये आपको। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। और अगर मैं नंबर ऑफ सीट्स के बारे में बात करूं पीजी के अंदर तो 100 के आसपास अप्रोक्स सीट्स होने वाली है पीजी के अंदर भी। फिर उसके बाद में अगर मैं इंटरनल कोटा के बारे में बात करूं तो इंटरनल जो कोटा है वो अभी तक क्लियर नहीं है यहाँ पर, लेकिन कुछ स्टूडेंट से मेरी बात हुई थी और कुछ फैकल्टीज से मेरी बात हुई थी, तो उन सभी ने मुझसे ये कहा था यहाँ पर कि यहाँ पर लगभग 50% इंटरनल कोटा रहने वाला है। अभी तक ये चीज़ें क्लियर इस वजह से नहीं है क्योंकि अभी तक मात्र यहाँ पर दो बैच आए हैं और ये जो दोनों बैच हैं ये दोनों बैच अभी तक फर्स्ट ईयर में हैं, इनके अभी एग्जाम होने वाले हैं इस महीने से, अगले महीने से इनके एग्जाम चालू हो जाएंगे जून से। और ये जो बैच है ये भी अभी तक फर्स्ट प्रॉफ के अंदर है, तो अभी कोई भी बैच यहाँ पर इंटर्नशिप में या लास्ट ईयर के अंदर आया नहीं है, तो अभी तक ये चीज़ें यहाँ पर क्लियर नहीं हो पाई है। लेकिन मैं आपको एक रफली आइडिया बता रहा हूँ कि इतनी चीज़ें हो सकती है यहाँ पर। फिर मैंने आपको बता ही दिया हंड्रेड परसेंट सीट्स है इसके अंदर, और जो हंड्रेड परसेंट सीट्स है वो दो पार्ट्स में डिवाइड करी गई है। फिफ्टी परसेंट जो सीट्स है वो double A triple C counselling के अंदर पार्टिसिपेट करेगी, और जो फिफ्टी परसेंट सीट्स होगी वो यहाँ पर स्टेट कोटा बच्चों के लिए क्या रहेगी, रिजर्व रहेगी। फिर उसके बाद में अगर हम कॉलेज Fees के बारे में बात करें तो पचपन हज़ार चार सौ रुपये इसकी कॉलेज की Fees होने वाली है, और हॉस्टल Fees जो है वो पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास इसकी Hostel Fees रहने वाली है। फिर उसके बाद में आप यहाँ पर देख भी सकते हो, ये ऑफिशियल नोटिस है, मेरे एक जूनियर ने भेजा था, आप इसकी डेट भी देख सकते हो। अभी अभी इसकी जो Fees है वो प्रॉफ वाइज हो गई है, तो आप यहाँ पर देख भी सकते हो प्रॉफ वाइज ये जो Fees है इसका मैं टेलीग्राम चैनल पर अपना पीडीएफ डाल दूंगा, तो आप वहाँ से जाकर इसे डाउनलोड भी कर लेना। आपको जो पूरी Fees है All India Institute of Ayurveda Goa की, इसका ऑफिशियल नोटिस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। फिर उसके बाद में अगर मैं कॉलेज की मैस के बारे में बात करूं तो साढ़े चार हज़ार रुपये के आसपास इसकी कॉलेज की मैस होने वाली है, जिसके अंदर आपको वेज और नॉन वेज दोनों टाइप की मैस देखने को मिलेगी। जो नॉन वेज होता है वो हफ्ते में दो बार देखने को मिलता है आपको, और जो नॉन वेज है जिसके अंदर जो स्पेशल होता है, सॉरी वेज के अंदर, वो भी आपको यहाँ पर दो बार देखने को मिलेगा। इसके अंदर आपको चिकन मटन वगैरह खाने को मिल जाएगा और इसके अंदर आपको पनीर मशरूम वगैरह आपको खाने को मिल जाएगा। तो नॉर्मली जो बच्चों ने मुझे बताया है वो मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर। फिर उसके बाद में जो कोर्सेज है वो यहाँ पर आपको बीएमएस का, एमडी का, एमएस का, पीएचडी का, ये कोर्सेज आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। फिर उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हो जो कॉलेज का Bond है वो यहाँ पर अवेलेबल नहीं है, यानी इस कॉलेज के अंदर यहाँ पर कोई भी Bond प्रेजेंट नहीं है। फिर उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो कैंपस है, ये कैंपस की फ़ोटोज़ है, आज की फ़ोटो ये अभी अभी मैंने अपने जूनियर से मंगवाई थी, मनोज मीणा से, तो उन्होंने मुझे अभी अभी ये फ़ोटो भेजी है। तो आज की रिसेंटली ये कैंपस की फ़ोटोज़ है जो मैंने अभी आप लोगों के लिए मंगवाई थी। फिर उसके बाद में आप यहाँ पर देख भी सकते हो ये कॉलेज का मेन गेट है और ये एक तरीके से पंचकर्मा के क्या है, कॉटेज है। ये चीज़ आप ध्यान से देखो, इस कॉलेज के अंदर ये जो चीज़ है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और अलग है। ये क्या है, एक तरीके से पंचकर्मा के कॉटेज है। अब ये पंचकर्मा के कॉटेज क्या होते हैं, इसके अंदर क्या होता है, जो पंचकर्मा की विधियां होती है, यानी जो अलग अलग पंचकर्मा के जो ट्रीटमेंट्स वगैरह होते हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अभी तक यहाँ पर पांच पंचकर्मा के कॉटेज बन चुके हैं और अभी पांच और बनना बाकी हैं। तो जितने भी ट्रीटमेंट्स होते हैं पंचकर्मा के अंदर वो आपको इन कॉटेजेस के अंदर देखने को मिलेंगे और बहुत सारे फॉरेनर्स वगैरह जो होते हैं वो यहाँ पर अपना पंचकर्मा का ट्रीटमेंट करवाने आते हैं। तो जो भी बच्चे यहाँ पर आयुर्वेदा की थेरेपीज वगैरह सीखना चाहते हैं, पंचकर्मा, विद्धकर्म, अग्निकर्म, रक्तमोक्षण, स्नेहन, स्वेदन, वमन, विरेचन, जो भी ऐसी चीजें सीखना चाहते हैं वो यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरीके से सीख सकते हैं। तो एक तरीके से अगर बीएमएस पॉइंट ऑफ व्यू से या आयुर्वेदा पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो All India Institute of Ayurveda Goa है, ये वाकई में काफ़ी अच्छा कॉलेज है, क्योंकि यहाँ पर आपको अलग से छोटे-छोटे, ये जैसे कि आप समझ लो ये आपका कॉलेज है और कॉलेज के इस साइड आपको क्या देखने को मिलेंगे, पंचकर्मा के कॉटेजेस देखने को मिलेंगे। फिर उसके बाद में आप यहाँ पर देख सकते हो, ये मैं आप लोगों के लिए स्पेशली ओपीडी लिस्ट भी लेकर आया हूँ। यहाँ पर आपको एक तरीके से 42 वार्ड्स देखने को मिलेंगे ओपीडी के अंदर। यहाँ पर आप देख भी सकते हो cardio respiratory centre, gastro intestinal disease care, screening room, dermatology, neurology, musculoskeletal, regeneration and aesthetic, रसायन और वाजीकरण की भी ओपीडी, पंचकर्मा की भी ओपीडी, कैंसर की, wellness clinic, procedure room, lifestyle disorder, yoga consultancy, cosmetology, फिर उसके बाद में psychological disorders, personalised medicine, toxicology, और भी आपको बहुत सारी मेडिसिन जैसे कि जनरल सर्जरी हो गई, एनोरेक्टल डिजीज हो गई, फिर उसके बाद में मरम थेरेपी हो गई, वाउंड केयर क्लिनिक हो गया, ऑप्थेमोलॉजी हो गया, ईएनटी हो गया, ओरोडेंटल हो गया, फिर उसके बाद में जनरल गायनेकोलॉजी रूम हो गया, फिर प्रोसीजर रूम हो गया, गर्भ संस्कार रूम हो गया, फैमिली प्लानिंग काउंसलिंग सेंटर हो गया, फिर उसके बाद में इनफर्टिलिटी क्लिनिक हो गया, मेनोपोज हो गया, पीसीओडी हो गया, पीडियाट्रिक्स हो गया, चाइल्ड हेल्थ केयर हो गया। इस तरीके के बहुत सारे आपको यहाँ पर ओपीडी वार्ड्स देखने को मिलेंगे आपको AIIA Goa के अंदर। तो टोटल ओपीडी वार्ड्स की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको 42 ओपीडी वार्ड्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। इसका भी जो पीडीएफ है वो मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर यहाँ पर डाल दूंगा। फिर उसके बाद में अगर हम प्रीवियस ईयर की कट ऑफ के बारे में बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए 581 मार्क्स रहे थे, ईडब्ल्यूएस के लिए 575, ओबीसी के लिए 575, एससी के लिए 450 और एसटी के लिए 393। ये जो कट ऑफ है ये मैं यहाँ पर फर्स्ट राउंड की कट ऑफ बता रहा हूँ और इसी के आसपास इस साल की भी रहने वाली है। यहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा ध्यान रैंक के ऊपर देना है, तो आप इस चीज़ का स्क्रीनशॉट ले लेना और जैसे ही आपका नीट का रिजल्ट आता है तो आपको एक बार अपनी मैच जो रैंक है उसको यहाँ पर मैच करके देखना है। अगर इसके आसपास में आपकी रैंक आ रही है तो ये जो कॉलेज है ये आपको मिल सकता है। लेकिन मैं बेसिकली बता रहा हूँ इस कॉलेज की जो कट ऑफ है वो बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज होने वाली है इस साल, क्योंकि पहले अभी तक तो क्या था, ये कॉलेज नया था तो बच्चे कम जानते थे इस कॉलेज के बारे में, लेकिन अभी के टाइम पर ये जो कॉलेज है इसका फर्स्ट बैच इस साल पीजी का भी आ रहा है, तो बच्चों में काफ़ी इंटरेस्ट है इस कॉलेज को लेकर।
फिर उसके बाद में अगर आपको काउंसलिंग के रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझसे या आशीष मीना से या चंदन जायसवाल से काउंसलिंग से रिगार्डिंग कोई भी हेल्प चाहिए आपको तो आप हेल्प वगैरह भी ले सकते हो काउंसलिंग वगैरह के रिगार्डिंग। फिर उसके बाद में मैं आपको कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपके सामने शेयर करना चाहूँगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो AIIA Goa है ये गोवा यूनिवर्सिटी से अफिलिएटेड है। बॉयज़ हॉस्टल जो है वो आपको यहाँ पर दामोदर हॉस्टल के नाम से आपको यहाँ पर बॉयज़ हॉस्टल देखने को मिलता है और जो गर्ल्स हॉस्टल है वो यहाँ पर आपको मांडवी हॉस्टल के नाम से देखने को मिलेगा। तो जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पर अभी के टाइम पर यूजी और पीजी के अंदर एडमिशन लेंगे उन्हें दामोदर हॉस्टल अलॉट होगा बॉयज में और गर्ल्स में मांडवी हॉस्टल अलॉट होगा। फिर उसके बाद में जो पीजी ब्रांच है वो यहाँ पर आपको 14 टाइप्स की यहाँ पर आपको पीजी ब्रांच देखने को मिलती है, जैसे कि पंचकर्मा हो गया, पंचकर्मा के बारे में तो मैंने आपको बता ही दिया, शल्य तंत्र, शालक्य तंत्र, रचना शरीर, क्रिया शरीर, इस तरीके की आपको 14 ब्रांचेज यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी पीजी के अंदर। फिर उसके बाद में जो पंचकर्मा है उसके लिए यहाँ पर स्पेशली कॉटेज यहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं और मैंने आपको बता ही दिया 5 कॉटेज बन चुके हैं और 5 कॉटेज इस साल के आखिरी तक यहाँ पर बन जाएंगे। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जिन भी स्टूडेंट्स को यहाँ पर पंचकर्मा थेरेपीज वगैरह सीखनी है तो उन स्टूडेंट्स के लिए ये कॉलेज बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि मैं काफ़ी बच्चों से कहता भी हूँ अगर किसी बच्चे को सर्जरी के अंदर इंटरेस्ट है तो वो एनआईए जयपुर या बीएचयू ले सकता है, क्योंकि काफ़ी सर्जरीज वगैरह वहाँ पर परफॉर्म होती है। तो इसी तरीके से मैं स्टूडेंट से ये कहूँगा अगर किसी स्टूडेंट का पंचकर्मा थेरेपीज के अंदर इंटरेस्ट है तो वो ये कॉलेज यहाँ पर ले सकता है। फिर उसके बाद में अगर मैं पेपर मीडियम की बात करूँ तो यहाँ पर आपका जो पेपर है वो हिंदी प्लस इंग्लिश में रहने वाला है। अभी कुछ टाइम पहले तक जो लैंग्वेज ऑफ मीडियम था वो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इंग्लिश था। काफ़ी जूनियर्स के मेरे पास कॉल्स आ रहे थे जो नॉर्थ की तरफ से गए थे, तो वो यही कह रहे थे कि भैया हम कैसे लिख पाएंगे हिंदी में पेपर, इंग्लिश में पेपर सॉरी, तो इंग्लिश में पेपर हम किस तरीके से लिख पाएंगे। तो काफ़ी बच्चों ने रिक्वेस्ट करी डीन वगैरह को। फिर उसके बाद में ये जो लैंग्वेज ऑफ मीडियम है ये अब आपका इस कॉलेज में हिंदी प्लस इंग्लिश कर दिया गया है। फिर उसके बाद में मैंने आपको पीजी सीट्स बताई दी, अप्रॉक्स 100 के आसपास होने वाली है और इस साल पहला बैच आने वाला है पीजी के अंदर। फिर मैंने Stipend भी आपको बताई दिया, नब्बे हज़ार से लेके एक लाख रुपए के बीच में आपका यहाँ पर क्या रहने वाला है, पीजी के अंदर Stipend रहने वाला है। ये एक तरीके से अप्रोक्स डाटा है, एक्चुअल फिगर अभी तक किसी को नहीं पता है, लेकिन मैं आपको अप्रोक्स डाटा में बता रहा हूँ जो मैंने टीचर्स से और वहाँ के जूनियर से कंफर्म किया है। फिर उसके बाद में जो ओपीडी यूनिट्स है वो 42 है और आईपीडी जो है वो 250 बेड का यहाँ पर आपको हॉस्पिटल देखने को मिलेगा। डेली ओपीडी आपको लगभग यहाँ पर 500 से ज़्यादा की देखने को मिलेगी, आईपीडी 100 प्लस। सर्जरी जो है उसके अंदर आपको नॉर्मल सर्जरीज जो होंगी वो बहुत ज़्यादा कॉमन होंगी, जैसे कि पाइल्स, फिस्टुला, डिलीवरी के अंदर सी सेक्शन, सिजेरियन वगैरह, कुछ इस टाइप की जो सर्जरीज वगैरह होंगी वो यहाँ पर आपको कॉमन देखने को मिलेगी। फिर उसके बाद में कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जैसे कि आपको यहाँ पर रेसिडेंशियल पंचकर्मा देखने को मिलता है।
इंटेंसिव केयर यूनिट देखने को मिलती है, इमरजेंसी मैनेजमेंट यूनिट भी देखने को मिलती है और डायग्नोसिस के लिए यहाँ पर आपको पैथोलॉजी लैब देखने को मिलता है। तो ये ऐसी खास बात थी जो आज तक आपको किसी ने भी नहीं बताई थी AIIA Goa के लिए। और ये एक ऐसी यूट्यूब पे पहली वीडियो है जिसके अंदर मैंने आप लोगों को डिटेल में बताया है AIIA Goa के अंदर आपको क्या-क्या फैसिलिटीज देखने को मिलती है। यहाँ पर आपको जिम भी देखने को मिलेगा और इसकी जो हॉस्टल की सुविधाएं हैं वो काफ़ी अच्छी है, बच्चों ने भी मुझे कहा था। और यहाँ पर एक और इंटरेस्टिंग चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, हर संडे को यहाँ पर, हर संडे को यहाँ पर क्या होता है, हर संडे को यहाँ पर एक तरीके से बच्चों को गांव में लेकर जाया जाता है, गांव में लेकर जाया जाता है विलेजेस में ट्रीटमेंट चेकअप वगैरह के लिए। तो कैंप्स वगैरह जो होते हैं मेडिकल के वो यहाँ पर एवरी संडे होते हैं और उसके अंदर स्टूडेंट्स को भी लेकर जाया जाता है। और लास्ट में जो आपके सीनियर्स हैं उन्होंने आपके लिए एक इम्पोर्टेंट नोट भेजा है। तो सभी सीनियर्स ने मुझसे ये कहा है कि भैया जो भी इस कॉलेज को लेना चाहते हैं उन सभी स्टूडेंट से आप एक बात ज़रूर कह देना, यहाँ पर आप जो बंक है वो बिना परमिशन के नहीं कर सकते हो। बंक, कॉलेज बंक करने के लिए आपको यहाँ पर हॉस्टल वार्डन से या जो मेंटर है आपके 10 बच्चों के अंदर यहाँ पर एक मेंटर दिया जाएगा, तो वो जो मेंटर होंगे या जो कॉलेज के वार्डन होंगे उससे आपको यहाँ पर क्या लेनी पड़ेगी, परमिशन लेनी पड़ेगी कॉलेज में बंक मारने के लिए, अगर आपको क्लासेस वगैरह नहीं जाना है। बाकी जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी वो मैंने आपको यहाँ पर बता दी। तो ये थी सारी information All India Institute of Ayurveda North Goa के रिगार्डिंग। और गाइज अगर आपको कोई और भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आपको काउंसलिंग से रिगार्डिंग अगर आपको कोई डाउट हो या कोई क्वेरी हो तो आप हमारा Ayush and Veterinary Counselling Guide course में भी इनरोल कर सकते हैं या आप हमारी काउंसलिंग टीम से भी कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। सारी चीज़ों का जो लिंक है वो मैंने यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। नेक्स्ट वीडियो में कौन से कॉलेज के ऊपर लेकर आऊँ आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए। और आपके जो भी कमेंट्स वगैरह होंगे सबसे ज़्यादा उस कॉलेज की रिव्यू सीरीज में सबसे पहले लेकर आऊँगा। तो गाइस इस वीडियो के अंदर इतना ही था। Thank you दोस्तों मेरी वीडियो देखने के लिए।